मावबादी को नेद्रित्तो मा होस रा मावबादी बाटी लाइपनी एगता बर्द पनी पार न सक्कियोस रा फेरी आम जन्ता को भावना लाइपनी कदर गर्न सक्कियोस रामिले बावुरम भट्राइची लाई परदानमंत्री को स्वामत्री को परदानमंत्री को कैंडिडेट गुरुप मा अगाडी सारे गापनी छौँँ अधियो सबेला थाग है कही कुराव तो कैंडिडेट समी दिगुए एक मत्री नियाने गडी गोच तरा नेपाली कोंग्रेस बाट पनी फेरिक कैंडिडेट अगाडी सारी सगे पछी ततकाल सरकार निर्मान को विशेमा सव मत्री कठी न गयो यह सम्माई तयो हुनुता पर्तियो तरा भायना अब तिन दिन धफिएको छ अब तिन दिन भीत्रा सव मत्री बनस बनने को सिस च तहीए भीत्र सांती परकिरिया का विशे मा ठोष सहामती बने दावी भने गर्नुभायों। बहुमतिय सरकार गठन भावे पनी सांती परकिरियार समिधान लेखन कारे प्रति सवे राजनितिक दर प्रति बद्ध भायकाले मुलुक ले निकास पाउने वहा को विश्वास छा। समझधारी गराओ बनना त्यस्मा आमरो सविध्यांतिक मतरे वे ना भावनात्मग पनी मिलेगो देहा चुनाओ नेपाली कंगरेस समाधान को मौडालीटी संख्यार दर्जा का विश्वास मावादीले हदेशमक लचकता अपनायको भाय पनी नेपाली कंगरेसले राष्टी स शक्ति भाय शेना समयाजन करना कुने आफ्ठेर नहुने जिकिर गरनु भाया। शक्ति भाया शेना समयाजन करना कुने जिकिर गरनु भाया। शक्ति भाया शेना समयाजन करना कुने जिकिर गरना समयाजन करना कुने जिकिर गरनु भाया। शक्ति भाया शेना समयाजन करना कुने जिकिर गरनु भाया। शमक रूप बाटा हेमाले महावावादी मदेश्त वादी दल रसाना दल हरुसां पुने। शक्ति भाया शेना समयाजन करना कुने जिकिर गरनु भाया शेना समयाजन करना कुने। शेर्वाद देववालाई ने बनावन उपर ने बंदई देववाप पक्षेले सभावतिला दबाब दिने निर्ड़य करें पछी कांग्रेश्मा विवाद बढ़ेको शा। इसागी देववाले समसुद्य दलका नेता रामचंद्र पावडिल विरोद्द अविश्वास को प्रस्ताफ लियावने तयारी गरेपशी विवाद मिलाउनों देववालाई सहमत्य प्रधान मंत्रिक मेद्वार बनावने प्रस्ताफ शेर्षा देथावले गरेका थी। बहुमत्ये का लागी आफो मेद्वार भायको बंदै समसुद्य दलका नेता तथा उपसभावति रामचंद्र पावडिल अफन पक्षिन मा पाटे वित्र रा बाहिर लविंग शुरू गरी पेशी देववा पक्षिन पनी लविंग मा उत्रिये कुछ पोडिल ले बहुमत बहुमत्ये मा पनी देववालाई ने भंदै पाटी सभावति शुषिल को रहलालाई दवावदिने नेड़े करियो जसका कारण कांग्रेस पुना कलाहमा फसे कुछ और को तीरा मुखमा सहमत्य जब्दै भीत्रवेत्र भने बहुमत्य को खेलमा कांग्रेस अग्रशर बहुमत्ये सरकार को चल खेलमा न लागन देववार पौडेल लाई सुझार दिये को एक पदाधिकारी ले बताए बैचक मा देववार पौडेल दुवैले सहमत्य को संभावना निवन रहेको भंदै बहुमत्ये सरकार का लागी आफुलाई उमे द्वार बनावन परने अडान वेक्त गरे का थिये ते सगी सोंबारे देववा पक्षले बुडा निलकंठस्ते देववा निवासम भेला गरी बहुमत्ये का लागी पनी देववा लाई ने उमे द्वार बनावन पाड़ी सभावतिलाई दबाव दिने नेड़े गरे को थियो बेलामा सहभागी यही केंद्रे सदस्यले बहुमत्ये प्रकरियामा गईर आफू प्रधान मंत्री बनने लालसा का कारण पौडेल ले सहमत्य को समभावनालाई बिधोले को आरोप समेत लगायको एक नेताले बताए देवबाले समसदे दल्मा पौडेल विरोद्ध अविश्वास को प्रस्ताब लियावने त्यारी गरे पसी गत साता बसेको पधाधिकारी बैठकले देवबालाई सहमत्ये सरकार को लागे मेद्वार बनावने सहमत्यी गरे को थियो बहुमत्येमा पौडेले दावी गरेका भायपनी नेने गरेकु थिये न। तर देवबा पक्षिये केंद्रेश सदस्यर सभाशधरुली देवबा पार्टी को तरहवाट प्रधानमंत्रीक मेद्वार गोशना भैसकेकाली तेस विशेलाई स्तहमत्ये वा बहुमत्ये भनेर व महतो संगा भेट गरी आफुलाई सहयोग गर्ना आगरह गरे। मोचा का पांच मध्ये दोई दल्ले कांग्रेस लाईर सत्भावना सई तीन दल्ले मावादिलाई समर्थन गर्नुपन्ने बताई रहे का बेला पौडेलले महतो लाई भेटे का हुन। शान्तीर समिधान का लागी सहमतीको विकल्पचाईन भन्दै बाहीर बाहीर भाहीर भाषन गर्दे हिडे का कांग्रेसी नेताहरू भित्र भित्र भने बहुमत्को कसरत्मा लागनु विडम बना पौण हो।